Good morning students, आज हम डिस्कस करेंगे Davisson and Germer experiment. Basically Davisson and Germer experiment क्यों परफॉर्म किया गया और इसकी ज़रूरत क्या पड़ी। तो सबसे पहले शुरू करते हैं कि ये बहस कहाँ से शुरू हुई थी। सबसे पहले ये बहस शुरू हुई थी कि सबसे जो लाइट है, बेसिकली लाइट ये हमारे लिए एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। लाइट बेसिकली है क्या? कुछ लोगों ने कहा ये वेव है और कुछ लोगों ने कहा ये पार्टिकल है। वेव को किस किस ने सपोर्ट किया? इंटरफेरेंस, डिफ्रैक्शन, रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन, इन सब चीज़ों ने क्या बताया कि ये जो लाइट है वो वेव है। ओके, और इधर पार्टिकल किसने बताया? Black Body Radiation, जो कि मैक्स प्लांक ने कहा था। दूसरा photo electric effect, photo electric effect, इसने कहा ये पार्टिकल है। तो भाई समस्या ये आई कि कोई कह रहा है वेव है, कोई कह रहा है पार्टिकल है, आखिर ये है क्या? क्योंकि दोनों के ही स्ट्रॉन्ग एविडेंस है और दोनों ने ही क्या बताया कि एक्सपेरिमेंट्स के साथ बताया कि देखो ये एक्सपेरिमेंट हो रहा है, ये लाइट का नेचर जो है वो पार्टिकल के नेचर की तरह शो कर रहा है, इसलिए लाइट क्या है, पार्टिकल है। इधर जो एक्सपेरिमेंट किए गए इंटरफेरेंस, जैसे कि यंग्स का डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट है या फिर हाइगेंस का जो रिफ्लेक्शन का नियम है, उन्होंने कहा देखो ये जो है वेव नेचर को शो कर रही है, वेव वाले एक्सपेरिमेंट हैं। तो इसी बहस के दौरान एक हमारे साइंटिस्ट आए जिनका नाम था लुइस de-Broglie. उन्होंने कहा भाई लड़ो मत, ये लाइट जो है वो एक तरीके की ऐसी प्रॉपर्टी वाला है कि इसमें दोनों नेचर हैं, ये जैसा एक्सपेरिमेंट करेंगे आप वैसा ही आपको क्या करेगा, रिजल्ट देगा। आप लाइट वाले एक्सपेरिमेंट करेंगे वेव वाले तो वेव का नेचर शो करेगा, और पार्टिकल वाले एक्सपेरिमेंट करेंगे तो पार्टिकल वाला नेचर शो करेगा। तो इसलिए इन्होंने कहा इसका डुअल नेचर है। और उन्होंने कहा ये भी कि वाइस वर्सा, कि ठीक है ये जो लाइट है वो वेव है जो कि इंटरफेरेंस या इनसे हमने प्रूव कर दिया, वो यहाँ पर देखा गया कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को शो कर दिया, मतलब Particle नेचर शो कर दिया कि लाइट जो है वो पार्टिकल है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब de-Broglie ने स्टेटमेंट क्या दिया? उन्होंने स्टेटमेंट कहा एक तो डुअल नेचर है, दूसरा कहा कि every moving particle has a wave associated with it, कि हर पार्टिकल जो चल रहा है उसमें एक वेवलेंथ है। उसका क्या मतलब हुआ? और वेवलेंथ उन्होंने डिफाइन की lambda equals to h upon p, जहां लैम्डा क्या है, wavelength of the particle, h is a Planck constant and p is the momentum. अगर इसे आप फर्दर ब्रेक करेंगे तो ये एच अपॉन एम वी हो जाएगा। M is the mass of the particle and v is the velocity of that particle. अगर पार्टिकल की वेलोसिटी v है तो ये इसकी वेवलेंथ इस तरीके से डिफाइन होगी। तो ये इन्होंने बताया डी ब्रॉगली ने। तो Davisson Germer ने ये कहा कि मतलब यहाँ तक तो ठीक है कि वेव पार्टिकल नेचर शो कर रही है, लेकिन कोई भी एक्सपेरिमेंट ऐसा नहीं था जो पार्टिकल वेव नेचर को शो करे। देखना यहाँ से ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट से हमें पता चल गया कि जो वेव है वो पार्टिकल नेचर शो कर रही है, लेकिन कोई भी एक्सपेरिमेंट, ये एक्सपेरिमेंट हो चुका है photo electric effect, Albert Einstein ने इसे एक्सप्लेन कर दिया, लेकिन अभी तक हमारे पास कोई एक्सपेरिमेंट ऐसा नहीं था कि जो ये शो कर दे कि पार्टिकल वेव नेचर को शो कर दे। तो ये जो प्रूफ किया गया वो किन्होंने किया, Davisson और Germer Experiment. तो इसलिए ये परफॉर्म किया गया कि यहाँ से ये प्रूफ हो कि पार्टिकल में वेव नेचर होता है, मतलब कोई पार्टिकल चल रहा है तो उसमें वेव है। आप क्रिकेट खेलते हैं, क्रिकेट की बॉल को आप फेंकते हैं, तो डी ब्रॉगली साहब कह रहे हैं कि भाई जो आपने क्रिकेट की बॉल को फेंका है, थ्रो किया, उसमें भी वेवलेंथ है, तो दिखाई क्यों नहीं दे रही है? दिखाई इसलिए नहीं दे रही है क्योंकि उस जो बॉल का साइज़ है वो क्लासिकल बॉडी है, उसका साइज़ बहुत ज़्यादा है with the comparison of the wavelength. जो उसकी जो वेवलेंथ है उसके कंपैरिजन में साइज़ बहुत ज़्यादा है, इसलिए हमें वेवलेंथ दिखाई नहीं दे रही। लेकिन अगर हम इलेक्ट्रॉन को उसकी जगह पे यूज़ करेंगे तो हमें वेवलेंथ मिलेगी, और वही मिला हमें यहाँ से किससे, Davisson और Germer Experiment से। तो चलिए आगे हम इसे डिस्कस करेंगे। चलिए बोर्ड मैंने साफ कर दिया है। शुरुआत कहाँ से करेंगे, आप एक इलेक्ट्रॉन गन बनाएंगे कि यहाँ से इलेक्ट्रॉन जो है आ रहे हैं। आप यहाँ पर एक निकल का टारगेट लेंगे, ये क्या है, ये निकल है, ये निकल का टारगेट ले लिया, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से टकराएंगे और ये स्कैटर होंगे, ठीक है, ये इस तरफ के लिए जाएंगे। यहाँ पर आपने क्या किया, एक ट्रैवलिंग डिटेक्टर लगा दिया, माइक्रोस्कोप, तो ये ट्रैवल कर रहा है, है ना, ये सर्कुलर रेडियस में ट्रैवल कर रहा है और पता कर रहा है कहाँ कहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन गिर रहे हैं। अब प्रॉब्लम क्या है, अगर मान लीजिए क्लासिकल नेचर शो कर रहा है तो डिस्ट्रीब्यूशन यूनिफॉर्म होना चाहिए या रैंडम होना चाहिए। जैसे कि इलेक्ट्रॉन यहाँ पर टकराए, यहाँ से रिफ्लेक्ट हुए तो हर तरफ जाने चाहिए, इधर भी जाएंगे, इधर भी जाएंगे, इधर भी जाएंगे, इधर भी जाएंगे, इनमें कोई पैटर्न नज़र नहीं आना चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि एक पर्टिकुलर एनर्जी पर, यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन्स को जो एनर्जी दी गई, जो भी एनर्जी दी गई, तो उस पर्टिकुलर एनर्जी पर पर्टिकुलर एंगल पर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन की संख्या ज़्यादा हो गई, किसी एंगल पर कम हो गई, है ना। तो इसके लिए मैं इसे दोबारा से रफ करके बताता हूँ।
कि यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूशन ना होकर मान लीजिए यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो उनका नंबर ऑफ जो इलेक्ट्रॉन्स है वो डिटेक्टर पर ज़्यादा आया, यहाँ पर कम मिले, यहाँ पर कम मिले, एनी अदर एंगल पर कम मिले। ये जो ये वाला एंगल था यहाँ पर सबसे ज़्यादा मिले। ये स्पेसिफिक एंगल क्या था, 50 डिग्री, 50 डिग्री। और इलेक्ट्रॉन जो यहाँ से भेजे गए उनकी एनर्जी कितनी थी, 54 वोल्ट। ये गलत लिख गया, 54 वोल्ट। 54 वोल्ट पर हमने जो इलेक्ट्रॉन को इंसिडेंट कराया निकल के टारगेट पे, तो 50 एंगल पर सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन मिले, बाकी जगह पे इलेक्ट्रॉन की संख्या हमें कम मिली। इसका मतलब इस जगह पर कुछ खास हो रहा है। तो वो कुछ खास क्या है, वो हमने उसे कोरिलेट किया एक दूसरे नियम से। अब उन दोनों नियमों के जो रिजल्ट है हम टैली करते हैं, ठीक है। तो ये एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन के लिए हमने क्या किया है, पोलर ग्राफ दिखाए हैं। इस तरीके से आप लोग भी दिखा देंगे, तीन चार ग्राफ बनाएंगे और इस तरीके से आप जो है वो पीक दिखाएंगे कि ठीक है यहाँ पर एक पीक आई, सॉरी मैंने ये उल्टा बना दिया, ये इस तरीके से, और ये है ना, तो ये पीक जो है ये कम है, ये पीक ये भी कम है, ये सबसे ज़्यादा पीक एक पर दिखा दीजिएगा, ये 50 डिग्री पर, और ये कितने हैं, और 54 वोल्ट पर। बाकी आप कुछ कम वाले दिखा देंगे, मान लीजिए 50 पर है, ये 45 पर है, एक और बना दीजिए चलिए इस तरीके से, तो ये हो जाएगा 60 वोल्ट पर, है ना। तो ये पोलर ग्राफ होते हैं, पोलर के थ्रू बनाते हैं, उसकी डिटेल में हमें नहीं जाना है, आ, बुक में आप देख लीजिएगा। बस इस वाले एंगल का ध्यान रखिएगा कि ये 50 डिग्री पर 54 वोल्ट पर आपको दिखाना है मैक्सिमम पीक। बस ये हमारा एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट हो गया। अब हम इसकी मैथमेटिकल कैलकुलेशन करेंगे। तो चलिए मैथमेटिकल कैलकुलेशन की तरफ आगे बढ़ते हैं। इसे मैं रब कर देता हूँ। इसमें एक रिजल्ट हम फाइंड आउट करेंगे ब्रैग्स लॉ से। ब्रैग्स लॉ बेसिकली ये किस चीज़ को दिखा रहा है, ये दिखा रहा है डिफ्रैक्शन को, ये दिखा रहा है डिफ्रैक्शन, डिफ्रैक्शन जो कि हिंदी में हम बोलते हैं विवर्तन। तो ब्रैग्स ने एक इक्वेशन दी थी डिफ्रैक्शन के लिए, वो होती है N lambda equals to two D sine theta. Okay, N, N की वैल्यू हम 1 लेंगे first order, lambda two into D की वैल्यू जो है 0.091, ये नैनोमीटर में है, साइन थीटा साइन 65, ये एंगल जो होगा वो 65 डिग्री होगा। कैसे आया आपको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, फिलहाल मैं बता दे रहा हूँ कि basically two theta means theta plus theta. अब यहाँ पर क्या था, two theta, theta plus theta प्लस कौन सा एंगल था, 50 डिग्री इक्वल्स टू ये तीनों मिला के होते हैं 180, जैसे इस तरीके से आता ही है, है ना। तो ये थीटा हो गया, ये थीटा हो गया और ये वाला कितना है 50 डिग्री। तो ये थीटा हमें फाइंड आउट करना है, तो theta plus theta plus 50 equals to 180 होगा। तो यहाँ पर हो जाएगा two theta equals to 180 minus 50, ये हो जाएगा 130, two theta equals to one theta, तो थीटा इक्वल्स टू हो जाएगा 65 डिग्री। तो इस तरीके से आप जो है ये जो एंगल है वो यहाँ पर 65 डिग्री आ जाएगा। कैलकुलेटर आप लोगों को अलाउड होता है, वैल्यूज़ रख देंगे तो ये आ जाएगा आपका 0.165 नैनोमीटर। ऑब्वियसली ये नैनोमीटर में होता है, इसीलिए रिजल्ट किस में आएगा, नैनोमीटर में। अब चलिए डी ब्रॉगली की मदद से फाइंड आउट कर लेते हैं। डी ब्रॉगली ने क्या कहा, lambda equals to h upon P, P होता है h upon under root two M E, basically E is the energy of the particle. तो यहाँ हमारा पार्टिकल क्या है, इलेक्ट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन बेसिकली चार्ज पार्टिकल है। चार्ज पार्टिकल की हम एनर्जी कैसे फाइंड आउट करेंगे, E equals to Q V, E equals to Q V, Q charge हो गया, वी वोल्टेज हो गई। तो मैं यहाँ पर ई वी भी लिख सकता हूँ, H upon under root two M E V, है ना। तो ये mass of the electron, E क्या है, चार्ज ऑफ द इलेक्ट्रॉन, और वोल्टेज हमने 54 वोल्ट अभी अभी एक्सपेरिमेंट से पता की। एच प्लैंक कांस्टेंट की वैल्यू है वो 6.63 into ten to the minus thirty four joule per second, sorry joule second. और ये सारी वैल्यूज़ आप लिख के निकालेंगे तो ये आ जाएगा 0.166 नैनोमीटर। ओके, तो अब आप इन दोनों को रिजल्ट को देखिए, ये बेसिकली कौन सा रिजल्ट है, डिफ्रैक्शन की हेल्प वाला। मतलब ये ब्रैग्स ने पहले ही बता दिया था कि जो वेव है एक्स रेज के लिए फाइंड आउट किया था, एक्स रेज जो कि एक वेव है हमें पहले से पता है, तो ये जो वेव है उसकी मदद से फाइंड आउट किया तो हमें मिला कि इलेक्ट्रॉन की वेवलेंथ कितनी होगी, 165 नैनोमीटर। और डी ब्रॉगली जिसने पार्टिकल मान के चला कि ये इसकी एनर्जी होगी, तो इन्होंने रिजल्ट फाइंड आउट किया, वो कितना आया, one point sorry point one six six nanometre. तो अगर देखा जाए तो point zero zero one nanometre का डिफरेंस है। तो देखा जाए तो बहुत ही कम डिफरेंस है नैनोमीटर के रेंज में। जैसे फॉर एग्जांपल मैं कहूँ 1 लाइट ईयर 2 लाइट ईयर, तो it's a big difference. 1 kilometre 2 kilometre ये डिफरेंस कम हो गया। 1 मीटर 2 मीटर ये डिफरेंस और कम हो गया, हम कह सकते हैं लगभग एक जैसे। या फिर और कम आइए, 1 मिलीमीटर 2 मिलीमीटर, ये दोनों और पास के रिजल्ट हैं। ठीक ऐसे हम अगर नैनोमीटर में जाएं कि 1 नैनोमीटर 2 नैनोमीटर, बहुत ही पास का रिजल्ट है। और ठीक ये कितना है, नैनोमीटर का भी हंड्रेड पार्ट है। तो कहने का मतलब ये हम कहेंगे कि ये दोनों रिजल्ट अप्रॉक्सीमेटली सेम है। तो यहाँ डी ब्रॉगली ने क्या कहा कि पार्टिकल में वेव होती है, यहाँ से पता चला, और वेवलेंथ क्या होगी ये, और ठीक इसी चीज़ को हमने ब्रैग्स के वेव वाले लॉ से फाइंड आउट किया तो वो भी यही आया। तो यहाँ से इस नियम का क्या वेरिफिकेशन हो गया, वैलिडेशन हो गया कि ठीक है डी ब्रॉगली ने जो बताया वो सही है, एक्सपेरिमेंटली वेरीफाइड हो गया। ओके, तो Davisson Germer Experiment ने क्या बताया कि पार्टिकल में वेव नेचर होता है, उसे एक्सपेरिमेंटली वेरीफाई किया। Okay, thank you.